नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है fireboltt hunter smartwatch जो हाल ही में लॉन्च हुई है फ्लिपकार्ट पे और आपको मिलती है वन सिक्स डबल नाइन में। हालांकि इसकी प्राइस कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन अगर आपको smart watch one triple nine या उसके अंदर मिलती है तो काफ़ी बढ़िया डील है। यह है एक कॉलिंग स्मार्ट वॉच और इसमें है कॉलिंग रेंज 10 मीटर, मतलब कि आपके फोन और वॉच के बीच में 10 मीटर या उससे कम का अंतर होगा तभी आपकी वॉच में कॉलिंग का फीचर काम करेगा। इसके अलावा इसमें है 2.01 इंच का TFT display, 120 plus workout mode, voice assistant, heart rate and SpO2 sensor, camera control, music control, games, calculator और ये है IP67 water and dust resistant, मतलब कि आप इसे पानी में 1 मीटर गहराई तक आधे घंटे के लिए यूज कर पाओगे। बात करते हैं इस वॉच के फिजिकल Overview की, तो जो स्मार्ट वॉच दिखने में काफी बढ़िया है, स्लिम है, लाइट वेट है, लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी सॉलिड और स्टडी है क्योंकि इसमें आपको मिलती है मेटल बॉडी, जिंक एलोय का केस यूज किया गया है, साइड में है एक मेटल बटन। इसके जो बेजल्स है काफी पतले हैं। इसके अलावा जो स्ट्रैप्स सिलिकॉन के हैं 22 mm के, ऊपर में है एक मेटालिक बकल और दो स्ट्रैप्स होल्डर। बैक की बात करेंगे तो बैक में है 2 pin charging slot, SpO2 and heart rate sensor, यहाँ पे है स्पीकर और ये है माइक। आप इन स्ट्रैप्स को रिमूव भी कर सकते हो। रिमूव करने के लिए आपको इस पिन को नीचे की ओर खींचना है और इसे बाहर करना है। इंसर्ट करने के लिए आपको नीचे के होल में पिन को अलाइन करना है, ऊपर वाली पिन को नीचे खींचना है और होल में इंसर्ट करना है इस तरीके से। बात करते हैं बैटरी और Charging की, तो आपको इस तरीके से अटैच करके इसे चार्ज करना है। इसमें है टू थर्टी एम एच की बैटरी। इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे 2 आवर, आपको मिलेगा 7 डेज का बैटरी बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करोगे तो आपको मिलेगा 2 डेज का बैटरी बैकअप। Charging करने के लिए आप 5 वोल्ट या 10 वोल्ट का Charging अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की बैटरी लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो यूएसबी पोर्ट होता है उससे भी Charging कर सकते हो, या आप अपने पावर बैंक से भी इस वॉच को चार्ज कर सकते हो। इस स्मार्ट वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा बैटरी बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है। मैं करूंगा इसे स्विच ऑन, तो आपको बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। तो स्मार्ट वॉच स्विच ऑन हो चुकी है। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इसे आपको डाउनलोड करना है। इसका नाम है दाफिट। दाफिट इसे आपको डाउनलोड कीजिए। आपको इसे करना है ओपन। आपको अपना जेंडर सेट करना है मेल या फीमेल। इसके बाद आपको अपनी बर्थडे सेट करनी है, डेट, मंथ और ईयर। इसके बाद आपकी हाइट सेंटीमीटर में और आपका वेट केजी में सेट कीजिए। इसके बाद टिक पे टैप कीजिए, अलाउ कीजिए। ऊपर में लिखा होगा टू ऐड, आपको उस पर टैप करना है। वाइल यूजिंग दी ऐप पे टैप कीजिए, फिर से अलाउ कीजिए और एंड में अलाउ कीजिए ताकि आपके फोन में ब्लूटूथ ऑन हो जाए। इसके बाद आपको यहाँ पे शो करेगा फायरबोल्ट 127, आपको इस पे टैप करना है।
डिवाइस के टैब में जाइए और यहाँ पे आपको शो करेगा बैटरी लेवल। समझ जाना कि आपकी जो वॉच है सक्सेसफुली पेयर हो चुकी है आपके फोन के साथ। इसके बाद आपको मिलेगा ये पेयर के लिए पॉपअप, आपको पेयर पे टैप करना है। मतलब कि अब आपकी वॉच में कॉल का फीचर ऑन हो चुका है। अब आप अपनी वॉच में भी कॉल को रिसीव कर पाओगे। सबसे पहले बात करेंगे वॉच फेस की। तो अगर आपको वॉच फेस को चेंज करना हुआ तो आपको इस तरीके से टैप करना है। आप वन टैप में वॉच फेस को चेंज कर सकते हो यहाँ से। अगर आपको वॉच फेस को डाउनलोड करना है तो लास्ट में आपको मिलेगा प्लस का साइन, आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे 200 प्लस वॉच फेसेस। अगर आपको किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करना हुआ तो आपको इस पर टैप करना है। मुझे एक ऐसे वॉच फेस को डाउनलोड करना है जिसमें बैटरी लेवल परसेंट में शो करे, तो आपको यहाँ पे मिलेंगे कुछ ऐसे वॉच फेस, जैसे कि ये रहा। मैं इसे डाउनलोड करना चाहूंगा, टैप कीजिए, डाउनलोड पे टैप कीजिए। इस तरीके से आप किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। जो वॉच फेस है अप्लाई हो चुका है आपकी वॉच में, आप देख सकते हो। इस तरीके से यहाँ पे बैटरी लेवल भी शो किया जाएगा परसेंट में। आपको अगर अपनी खुद की फोटो सेट करनी हुई तो आप वो भी कर सकते हो। आपको जाना है वॉच फेस नंबर एक पे, जहां पे लिखा होगा एडिट, आपको उस पर टैप करना है और एंड में आपको यहाँ पे प्लस के साइन पे टैप करना है। गैलरी को ओपन कीजिए। जिस किसी फोटो को आपको सेट करना है आपको उस फोटो पे टैप करना है। मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं इस पे टैप करूंगा। आप इसे जूम इन जूम आउट कर सकते हो, ऊपर नीचे भी कर सकते हो। फिर आपको करना है एंड में टिक पे टैप। टाइम जो है ऊपर में शो कर रहा है, आप चाहो तो इसे नीचे भी कर सकते हो। तो यहाँ पे है टाइम पोजीशन, हम करेंगे बिलो मतलब कि नीचे। इसके अलावा ये है अबो टाइम बिलो टाइम, मतलब कि टाइम के ऊपर और नीचे आपको क्या शो करना है। मैं चाहता हूँ टाइम के ऊपर शो करे डेट और टाइम के नीचे शो करे स्टेप्स। इस तरीके से आप टाइम के ऊपर नीचे दो चीजों को शो कर सकते हो। इसके अलावा जो टाइम का कलर है आप उसे भी चेंज कर सकते हो। आपको जिस कलर को सेट करना है सेट कीजिए, सेव कीजिए। इस तरीके से आप किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो अपनी वॉच फेस पे। जो फोटो है सेट हो चुकी है, आप देख सकते हो। आप अपनी वॉच में एक साथ एट वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो। हालांकि वॉच फेस नंबर वन और जो एट है दो ही वॉच फेस चेंज होते हैं, बाकी वॉच फेस फिक्स होते हैं, आप उन्हें चेंज नहीं कर सकते। आप अपनी वॉच के जरिए भी वॉच फेस को चेंज कर पाओगे। आपको वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है और स्वाइप करना है इनके बीच में स्विच करने के लिए। जिस वॉच फेस को आपको सेट करना है आपको उस पर टैप करना है इस तरीके से। आगे है नोटिफिकेशन, इस पर टैप कीजिए, फोन को ऑन कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए ताकि आप अपने कॉल्स अपनी वॉच में रिसीव कर सको। मैसेज को भी ऑन कीजिए, एसएमएस के लिए अलाउ कीजिए। और इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन रिसीव करनी है अपनी वॉच में, आपको उन ऐप्स को ऑन करना है। इस तरीके से इनेबल पे टैप कीजिए, दा फिट को ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए। इसके अलावा व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, अगर आप चाहते हो आपके फोन में जितने भी ऐप्स अवेलेबल है उन सभी ऐप्स की नोटिफिकेशन आपके वॉच में शो करे तो आपको अदर्स को ऑन करना है। हालांकि मैं अदर्स को ऑफ ही रखूंगा क्योंकि अदर्स को अगर मैंने ऑन किया तो बैटरी बैकअप काफी कम मिलेगा मेरी वॉच में। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में।
तो इस तरीके से आपको मिलेगा कॉल का प्रीव्यू। यहाँ पे कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो करेगा और आपको यहाँ पे मिलेंगे चार ऑप्शंस। आपकी वॉच में वाइब्रेशन और रिंगटोन प्ले होगी। अगर आप चाहते हो इस वाइब्रेशन रिंगटोन को म्यूट करना तो आपको यहाँ पे मिलेगा लास्ट ऑप्शन, इस पर टैप कीजिए। आपकी वॉच में रिंगटोन और जो वाइब्रेशन है वो होना म्यूट हो जाएगा, तो आपकी वॉच होगी साइलेंट इस तरीके से। और यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है वो है Quick Reply सेंड करने का। तो जो भी चार रिप्लाई आपने सेट किए आपके दा फिट ऐप में यहाँ पे शो करेंगे। अगर आपको इस कॉल को कट करना हुआ तो आप मैसेज सेंड करके उसे कट कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे मिलेंगे वो चार Quick Reply, जिसे सेंड करना है आपको उस पर टैप करना है, सामने वाले को जाएगा वो मैसेज और आपका कॉल हो जाएगा कट। और अगर आप इस कॉल को करोगे एक्सेप्ट तो आपको अब मिलेंगे यहाँ पे चार ऑप्शंस। तो ये है कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ से कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो स्लाइड करके इस तरीके से। ये है कॉल को ट्रांसफर करने का ऑप्शन। तो अब जो कॉल है चल रहा है वॉच में, अगर आप चाहते हो कॉल जाए फोन में तो आपको इस पर टैप करना है, जो कॉल होगा ट्रांसफर हो जाएगा फोन में। अगर आप चाहते हो फिर से आना है आपको वॉच में तो आपको इस पर टैप करना है। इस तरीके से आप कॉल को स्विच कर सकते हो watch to phone, phone to watch. और ये है माइक को म्यूट करने का ऑप्शन। तो अगर आप इसे म्यूट करोगे तो सामने वाले को आपकी आवाज नहीं जाएगी और इस तरीके से आप कॉल को कट कर सकते हो। अगर आपको अपनी वॉच में कॉल के फीचर को ऑफ करना है, अगर आप नहीं चाहते आपकी वॉच में कॉल रिसीव करना तो आप उसे डिसेबल भी कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा फोन का फीचर, आपको इस फोन के फीचर को ऑफ करना है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे कॉन्टैक्ट का नाम नंबर शो करेगा, आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट, आपकी वॉच में रिंगटोन प्ले नहीं होगा। और यहाँ पे आपको मिलेंगे दो ऑप्शंस, इस कॉल के प्रीव्यू को यहाँ से रिमूव करने का और ये है इस कॉल को कट करने का ऑप्शन। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। एसएमएस आ चुका है, वॉच में भी आ चुका है, लेकिन वॉच का डिस्प्ले ऑन हुआ नहीं है। वॉच करती है केवल वाइब्रेट, तो आपको डिस्प्ले को ऑन करना पड़ेगा। और ये है वो एसएमएस, यहाँ पे ऊपर में कॉन्टैक्ट का नाम है नंबर शो करेगा और ये है मैसेज का कंटेंट। हिंदी फॉन्ट सपोर्ट करते हैं लेकिन इमोजी सपोर्ट नहीं करते। आप इस तरीके से मैसेज को रीड कर सकते हो स्क्रॉल करके। अगर आपने यहाँ पे देखना मिस कर दिया तो आपको करना है स्वाइप अप, ये रहा मैसेज, आपको इस पर टैप करके उसे रीड करना है। इस तरीके से यहाँ पे शो करेंगे छह से सात लाइन। अगर आप चाहो तो इसे यहाँ से कर सकते हो रिमूव, डिलीट। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो व्हाट्सएप मैसेज आ चुका है, वॉच में भी आ चुका है, लेकिन डिस्प्ले ऑन होता नहीं है। डिस्प्ले को आपको ऑन करना पड़ेगा, हालांकि वॉच करती है वाइब्रेट। डिस्प्ले को ऑन कीजिए और ये है व्हाट्सएप का मैसेज। तो व्हाट्सएप का आइकन, कॉन्टैक्ट का नाम है नंबर और ये है मैसेज का कंटेंट। इस तरीके से आप उसे कर पाओगे रीड। छह से सात लाइन यहाँ पे शो की जाएंगी।
अगर आपने यहाँ पे लिखना मिस कर दिया तो जाइए मैसेज सेंटर में स्वाइप अप करके और यहाँ पे आपके शो करेंगे पिछले पांच मैसेज। और अगर आपको सभी को एक साथ क्लियर करना हुआ तो यहाँ पे है क्लियर ऑल का बटन सभी को एक साथ क्लियर करने के लिए। ये है शटर मतलब कि Camera Controller, तो आपको इस पे टैप करना है। वाइल यूजिंग the app पे टैप कीजिए, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा और आपकी वॉच में ओपन होगा शटर बटन। तो आपको अपने वॉच में जो शटर है उस पर टैप करना है। तीन सेकंड के टाइमर के बाद आपके फोन में कैप्चर होगी फोटो। तो आप टैप करके या शेक करके अपने फोन में फोटो कैप्चर कर सकते हो। इस तरीके से जो भी फोटो कैप्चर आप करोगे आप यहाँ से उसे देख पाओगे। फ्लैश को आप यहाँ से ऑन ऑफ कर पाओगे और यहाँ से कैमरा को कर पाओगे रोटेट। यह है E-Card, मतलब कि आप अपने पेमेंट्स क्यूआर कोड या अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल के क्यूआर कोड को सेव कर सकते हो अपनी वॉच में। मैक्सिमम तीन क्यूआर कोड आप ऐड कर पाओगे, तो आपको इस पर टैप करना है। सबसे पहले आपको अपने क्यूआर कोड को सेव करना है आपके फोन में स्क्रीनशॉट कैप्चर करके, फिर आपको अपलोड पे टैप करना है। क्यूआर कोड पे टैप कीजिए, जिसे ऐड करना है आपको उस पर टैप करना है। अगर ये है आपका जीपे का क्यूआर कोड तो यहाँ पे टाइप कीजिए गूगल पे या फिर जीपे, आपके हिसाब से आप कुछ भी टाइप कर सकते हो। फिर सेव कीजिए। फिर से ऐड करने के लिए आपको प्लस के साइन पे टैप करना है। क्यूआर कोड फिर से ऐड कीजिए। मान लेते हैं ये है फोन पे के लिए। इस तरीके से आप तीन क्यूआर कोड को ऐड कर पाओगे। अगर आपको इनमें से किसी भी क्यूआर कोड को रिमूव करना है तो आपको स्वाइप लेफ्ट करना है और माइनस के साइन पे टैप कीजिए, वो रिमूव हो जाएगा। सेव करने के लिए इसे बैक कीजिए, आपकी वॉच में हो जाएंगे सेव। ये है फेवरेट Contacts, तो आप अपने चुनिंदा आठ Contacts को सेव कर सकते हो अपनी वॉच में। तो आपको इस पे टैप करना है, ऐड पे टैप कीजिए। जिस किसी Contacts को आपको सेव करना है उस कॉन्टैक्ट के सामने जो नंबर है आपको उस पर टैप करना है। इस तरीके से टिक हो जाएगी। तो मैं इसे कोई भी आठ Contacts को सिलेक्ट कर लूंगा। तो मैंने आठ Contacts को ऐड कर लिया है। फिर आपको करना है डन पे टैप। जिस ऑर्डर में Contacts यहाँ पे शो कर रहे हैं सेम उसी ऑर्डर में आपकी वॉच में भी शो करेंगे। हालांकि आप इन्हें ऊपर नीचे कर सकते हो। आपको थ्री बार पे लॉन्ग टैप करके इन्हें ट्रैक करना है ऊपर नीचे करने के लिए इस तरीके से। अगर आपको इनमें से किसी भी कॉन्टैक्ट को रिमूव करना हुआ तो आपको इसे स्वाइप करना है और माइनस के साइन पे टैप करना है रिमूव करने के लिए। अगर आपको ऐड करना है तो प्लस के साइन पे ऐड कीजिए। सेव करने के लिए डन पे टैप कीजिए। आपके इस Contacts में आपको ऐसा कोई भी नंबर ऐड नहीं करना जिसमें स्टार या हैश हो। अगर आप ऐसा कोई नंबर ऐड करोगे तो आपके Contacts आपकी वॉच में सिंक नहीं होंगे। तो सारे कॉन्टैक्ट सिंक हो चुके हैं। इसके आगे है अदर्स मतलब कि सेटिंग्स। इसमें सबसे पहले है Find Device. इस ऑप्शन के जरिए आप अपनी वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं पर रख दिया है, आपको नहीं मिल रही है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपकी वॉच में होंगी तीन चीजें। डिस्प्ले ऑन हो जाएगा, आपकी वॉच में होगा वाइब्रेशन और आपकी वॉच में बजेगा टोन।
हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। आप अपनी वॉच में टाइम को सेट नहीं कर सकते, जो टाइम आपके फोन में शो कर रहा है सेम वही टाइम आपकी वॉच में भी शो करेगा। हालांकि आप जो Time Format है उसे चेंज कर सकते हो। यहाँ पे है Time Format का ऑप्शन, तो आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, ट्वेल्व आवर या फिर ट्वेंटी फोर आवर। आपको जिस फॉर्मेट में टाइम को शो करना है अपनी वॉच में आपको उस फॉर्मेट पे करना है सिलेक्शन और करना है डन। यूनिट सिस्टम और लैंग्वेज आपको चेंज नहीं करना है, इन्हें रखना है एज it is. ये है DND, तो अगर आपको DND का यूज करना है अपनी वॉच में तो आपको यहाँ पे टाइम को सेट करना है। जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे उस टाइम के दौरान आपकी वॉच में DND काम करेगा। DND काम करेगा मतलब कि आपकी वॉच में कोई भी कॉल्स या मैसेज नहीं आएंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में कोई भी साउंड या वाइब्रेशन प्ले नहीं होगा। यह है कंटिन्यूअस हार्ट रेट डिटेक्शन, मतलब कि ऑटोमेटिक हार्ट रेट मॉनिटर। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर हो तो आपको इस पे टैप करके टाइमर को सेट करना है। जैसे मान लेते हैं मैंने टाइमर सेट किया है ट्वेंटी मिनट, मतलब कि अब मेरी वॉच में हर ट्वेंटी मिनट के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहेगा। अब जितना टाइमर यहाँ पे कम रखोगे उतनी ज्यादा बैटरी यूज होगी आपकी वॉच में। अगर आपको बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए तो आपको इसे क्लोज करना है, मतलब कि इसे यूज नहीं करना है। मैं करूंगा इसे डन, मतलब कि अब मेरी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर नहीं होगा। लेकिन मैं जब चाहे तब अपनी वॉच में बड़ी आसानी से मैनुअली हार्ट रेट को मेजर कर सकता हूं जब चाहे तब। यह है कंट्रोल फोन म्यूजिक, तो अगर आप चाहते हो आपके फोन में जो भी म्यूजिक है उसे कंट्रोल करना आपकी वॉच के जरिए तो आपको इसे ऑन करना है। यह है Battery Saver Mode, तो अगर आपको अपनी वॉच में बैटरी को सेव करना है, अगर आपकी वॉच में बैटरी लेवल कम है तो ऐसे में अगर आप इसे यूज करोगे तो आपकी वॉच में होंगी चार चीजें। कॉलिंग का फीचर ऑफ हो जाएगा, ब्राइटनेस सबसे कम लेवल पे सेट हो जाएगी, वाइब्रेशन ऑफ हो जाएगा और आपकी वॉच में रेस्ट वेक का फीचर काम नहीं करेगा। यह है ऑटो लॉक, मतलब कि Screen Timeout, तो यहाँ पे सेट किया गया है फाइव सेकंड्स। तो अगर मैं अपनी वॉच में डिस्प्ले को ऑन करूंगा तो पांच सेकंड के लिए ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ हो जाएगा। तो आप इसे अपने हिसाब से बढ़ा सकते हो टाइमर को, मैक्सिमम है थर्टी सेकंड्स। लेकिन अगर आपको बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए तो आप सेट कर सकते हो दस या पंद्रह सेकंड। मतलब कि अगर मैंने पंद्रह सेकंड को सेट किया है तो मेरी वॉच में अगर मैं डिस्प्ले को ऑन करूंगा तो पंद्रह सेकंड के लिए ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ हो जाएगा। यह है Reset करने का ऑप्शन, तो इस ऑप्शन के जरिए आप अपने वॉच में और ऐप में जो भी डेटा है उसे कर सकते हो डिलीट। आगे है कॉल रिजेक्शन SMS settings, मतलब कि Quick Reply. तो आप इस वॉच के जरिए किसी भी कॉल को रिप्लाई के साथ कट कर सकते हो। तो आपको इस पर टैप करना है, इसे ऑन कीजिए, टर्न ऑन now कीजिए, आई सी। तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे चार रिप्लाई सेट किए गए हैं, हालांकि आप इन्हें अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हो। तो आपको उस पर टैप करना है, क्रॉस के साइन पे टैप कीजिए, फिर आप यहाँ पे अपने हिसाब से कोई भी रिप्लाई टाइप करके सेव कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको टाइप करना है will call you in ten minutes, तो आप टाइप कीजिए। तो ये जो Quick Reply है आपको शो किए जाएंगे जब भी कोई कॉल आएगा तब। सेव करने के लिए बैक जाइए। Quick View मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर, तो अगर आपने इसे ऑन रखा हुआ है तो जब भी आप अपनी वॉच को पहनोगे और जब भी आप अपनी वॉच को ऊपर करोगे या कलाई को रेस करोगे ऊपर की ओर तो आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। यह है Drink Water Reminder, तो अगर आपको अपनी वॉच में पानी पीने का रिमाइंडर सेट करना है तो आपको इसे ऑन करना है। स्टार्ट टाइम मतलब कि सबसे पहला रिमाइंडर आपको कब चाहिए, मैं चाहता हूँ सुबह में नौ बजे सबसे पहला रिमाइंडर आए। इसके अलावा आपको कितनी बार पानी पीना है, मैं चाहता हूँ छह बार। और आपको हर कितने टाइम के बाद पानी पीने का रिमाइंडर चाहिए, तो मैं चाहता हूँ हर दो घंटे, तो यहाँ पे है वन ट्वेंटी मिनट। इस तरीके से अब मुझे दिन में छह बार आएगा पानी पीने का रिमाइंडर, ऐसा होगा हर दो घंटे के बाद। अगर आपको अपनी वॉच में अपने लोकेशन का वेदर देखना हुआ तो आपको अपनी सिटी को यहाँ पे ऐड करना है। सिटी पे टैप करके आपको अपने सिटी का नाम यहाँ पे सर्च करना है। जैसे कि अगर है मुंबई तो मुंबई टाइप कीजिए, मुंबई पे टैप कीजिए, मुंबई का वेदर शो करेगा आपकी वॉच में। और ये है एंड में फीमेल लोगों के लिए Physiological Cycle Reminder, मतलब कि पीरियड ट्रैकर। तो अगर आप एक फीमेल हो और अगर आपको अपने पीरियड को ट्रैक करना हो तो आपको इसे ऑन करना है और यहाँ पे आपको अपना डेटा फिलअप करना है। इसके बाद आपकी वॉच में पीरियड ट्रैकर ऑन हो जाएगा। और यहाँ पे एंड में है अपग्रेड करने का ऑप्शन। आप यहाँ से अपने वॉच के फर्मवेयर को अपडेट कर सकते हो। आपको टैप करके यहाँ पे चेक करना है, अगर अवेलेबल होगा तो आप यहाँ से उसे डाउनलोड भी कर पाओगे, लेकिन अब फिलहाल है अप टू डेट। अब बात करते हैं Profile Settings की, तो आपको प्रोफाइल के टैब पे टैप करना है। प्रोफाइल पे टैप करके आप यहाँ से अपना जेंडर, बर्थडे, हाइट, वेट और स्टेप लेंथ, मतलब कि कदमों की लंबाई चेंज कर सकते हो जब चाहे तब। इस तरीके से यह है गोल, मतलब कि डेली स्टेप गोल, रोजाना आपको कितने स्टेप चलने हैं तो आप यहाँ से अपना जो डेली स्टेप गोल है चेंज कर सकते हो जब चाहे तब। इसके आगे है Background ऑपरेशन प्रोटेक्शन गाइड। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच आपके फोन के साथ बार बार डिस्कनेक्ट ना हो और ये जो ऐप है बैकग्राउंड में ठीक से वर्क करे, तो आपको करनी है दो चीजें। आपको इस ऐप को ओपन करना है रिसेंट ऐप में, ऐप आइकन पे टैप करना है और यहाँ पे होगा लॉक this app का ऑप्शन। आपके फोन में हो सकता है लॉक का आइकन लिखा होगा कीप ओपन, आपको इस पर टैप करना है। इस तरीके से लॉक का आइकन शो करेगा। इसके बाद आपको जाना है ऐप इन्फो में, Battery में, और यहाँ पे आपको सेट करना है पहले पे अनरेस्ट्रिक्टेड पे। और ये है Google Fit. तो अगर आप चाहते हो आपका दा फिट ऐप में जो भी डेटा है जैसे कि heart rate, S P two, steps, distance, calorie, energy, ये सिंक हो जाए Google Fit के साथ, तो आपको इस पर टैप करके करना है कनेक्ट, मतलब कि दोनों ऐप में आप अपने डेटा को चेक कर पाओगे। अब बात करते हैं होम पेज की, जहां पे आपको शो करेगा आपका आज का एक्टिविटी और वाइटल डेटा। आप इस पेज पे स्वाइप डाउन करके इसे रिफ्रेश कर सकते हो इस तरीके से। तो ये है आज का डेटा, आज आपने कितना डिस्टेंस कवर किया है, कैलोरी, एनर्जी और आज का वर्कआउट टाइम। ये है स्लीप डेटा। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में आपका स्लीप डेटा मेजर हो तो आपको अपनी वॉच को सोने के दौरान पहन रखना है। ये जो स्लीप डेटा है नाइट टाइम में ही मेजर होता है और जो भी डेटा मेजर होगा आपको यहाँ पे शो करेगा डिटेल में। आप टैप करके इसे चेक कर पाओगे इस तरीके से कि आप कितना टाइम सोए, आपके अलग अलग स्लीप स्टेजेस और उसका टाइम यहाँ पे शो करेगा और आपका स्लीप स्कोर। और आप अपनी वॉच में जो भी वाइटल मेजर करोगे जैसे कि हार्ट रेट और एसपी टू, तो उसका डेटा आपको यहाँ पे शो करेगा। आप टैप करके उसे चेक कर पाओगे इस तरीके से डिटेल में। और आप अपनी वॉच में जो भी वर्कआउट करोगे उसका डेटा अगर आपको चेक करना हुआ तो यहाँ पे है लुक मोर ट्रेनिंग डेटा का ऑप्शन, आपको इस पर टैप करना है। आपके सारे वर्कआउट यहाँ पे शो करेंगे डिटेल में। तो हमने इस ऐप के जरिए अपनी वॉच का Setup कंप्लीट कर लिया है। अब हम देखेंगे आपको अपनी वॉच को कैसे यूज करना है।
इस वॉच में आपको मिलती है एक बटन जिसके है तीन फंक्शंस, तो इस पे प्रेस करके आप डिस्प्ले को ऑन या ऑफ कर सकते हो इस तरीके से बड़ी आसानी से। और अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको बैक जाना हुआ स्टेप बाय स्टेप, तो आपको इस पे प्रेस करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। और अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिलेगा स्विच ऑफ करने का ऑप्शन, आपको टिक पे टैप करना है इस वॉच को स्विच ऑफ करने के लिए। स्टेप बाय स्टेप बैक जाने का और एक तरीका है, आपको इस तरीके से स्वाइप राइट करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। होम पेज पे अगर आप स्वाइप डाउन करोगे तो आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर, ऊपर में बैटरी लेवल, डे और डेट शो किया जाएगा। सबसे पहला टॉगल है DND का, तो आप इस पे टैप करके DND को वन टैप में ऑन ऑफ कर सकते हो। अगर आपने DND को ऑन किया तो आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल्स नहीं आएंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में कोई भी साउंड या वाइब्रेशन प्ले नहीं होगा। यह है ब्राइटनेस को एडजस्ट करने का टॉगल, तो आप यहाँ पे इस तरीके से ब्राइटनेस को स्लाइड करके एडजस्ट कर सकते हो। यह है Battery Saver Mode, अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में होंगी चार चीजें जो हम देख चुके हैं ऐप में। और यह है क्यूआर कोड जो हमने ऐड की है, तो आपके जो तीन क्यूआर कोड है यहाँ पे शो किए जाएंगे, जैसे कि जी पे, फोन पे और इंस्टाग्राम। तो आप इनके बीच में एरो पे टैप करके स्विच कर सकते हो इस तरीके से। और यह है दाफिट ऐप को डाउनलोड करने के लिए क्यूआर कोड जो हम पहले ही डाउनलोड कर चुके हैं, तो आपको इसे स्कैन करने की जरूरत नहीं है। और एंड में है सेटिंग्स, इसमें पहले है डिस्प्ले और इसमें है ब्राइटनेस, आप यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हो। बाद में है स्लीप, मतलब कि Screen Timeout हमने यहाँ पे सेट किया है पंद्रह सेकंड, तो यहाँ पे भी शो कर रहा है पंद्रह सेकंड, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे मैक्सिमम कर सकते हो थर्टी सेकंड। फिर है वॉच फेस, तो आप यहाँ से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो इस तरीके से सेट करना है, उस पर टैप कीजिए। फिर है मेनू व्यू, तो आपको यहाँ पे मिलेंगे आठ अलग अलग मेनू व्यू, जैसे कि ये है ग्रिड व्यू, तो इस तरीके से आप मेनू स्टाइल को चेंज कर पाओगे। ये है parallel, surface, crescent, full moon, helm, honeycomb और ये है लिस्ट व्यू। और एंड में है रिस्ट रेस, मतलब कि रेस्ट वेक का फीचर, तो आप यहाँ से भी इसे वन टैप में ऑन ऑफ कर सकते हो बड़ी आसानी से। फिर है वाइब्रेट एंड रिंग, मतलब कि आपकी वॉच में अगर कोई भी कॉल आएगा तो आपको अलर्ट कैसा चाहिए, तो आपको मोड पे टैप करना है। अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में कोई भी कॉल आए तो आपकी वॉच में केवल वाइब्रेशन हो, तो आपको सेट करना है वाइब्रेट पे। अगर आप चाहते हो कॉल आने पे आपकी वॉच में वाइब्रेशन भी हो और रिंगटोन भी बजे, तो आपको सेट करना है वाइब्रेट एंड रिंग पे। अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में कॉल आने पे रिंगटोन वाइब्रेशन ना हो, कुछ भी ना हो, तो आपको सेट करना है म्यूट पे। फिर ये है इंटेंसिटी, तो आपकी वॉच में जो भी वाइब्रेशन है वो कौन से लेवल पे आपको सेट करना है। अगर आपको चाहिए हल्का सा वाइब्रेशन तो सेट कीजिए सॉफ्ट पे, अगर आपको चाहिए भारी वाइब्रेशन सेट कीजिए स्ट्रॉन्ग पे।
फिर ये है DND और Battery Saver Mode, आप दोनों को यहाँ से वन टैप में ऑन ऑफ कर सकते हो। ये है कॉल के फीचर को ऑन ऑफ करने का टोगल। अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में कॉल रिसीव हो तो आपको इसे ऑन रखना है, अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में कॉल रिसीव ना हो तो आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद है ऑडियो ब्लूटूथ, मतलब कि मीडिया आउटपुट। जो भी आप मीडिया प्ले करोगे आपके फोन में उसका साउंड प्ले होगा आपकी वॉच में अगर आपने इसे ऑन रखा है तो। जैसे कि अगर आप यूट्यूब वीडियो या कोई भी म्यूजिक प्ले करोगे तो उसका साउंड प्ले होगा आपकी वॉच में। अगर आप चाहते हो ऐसा ना हो, आप कोई भी मीडिया प्ले करो तो उसका साउंड हमेशा फोन में ही प्ले हो, तो आपको इसे ऑफ करना है। फिर है फोन Reset, मतलब कि कॉल के फीचर को Reset करने का ऑप्शन। तो अगर आप इसे करोगे Reset तो आपकी वॉच में होंगी तीन चीजें। कॉल का फीचर ऑफ हो जाएगा, जो भी Contacts आपने सेव किए हैं वो सारे हो जाएंगे डिलीट, और जो भी आपकी कॉल हिस्ट्री है वो भी हो जाएगी डिलीट। सिस्टम में अगर आप जाओगे तो आप यहाँ से अपनी वॉच को रिस्टार्ट, स्विच ऑफ और Reset कर सकते हो। और अगर आपको जानना हुआ कि आपकी वॉच में स्पीकर और माइक ठीक से वर्क कर रहे कि नहीं तो आप जान सकते हो। आपको अबाउट पे जाना है, वर्जन पे टैप करके आपको यहाँ पे लगातार पांच बार टैप करना है, वन टू थ्री फोर फाइव, और यहाँ पे स्पीकर पे टैप कीजिए, माइक के लिए माइक पे टैप कीजिए, और यहाँ पे आपको कुछ भी बोलना है। अगर आप सुन पाते हो अपनी वॉच में जो भी बोलते हो उसे, मतलब कि आपकी वॉच में माइक ठीक से वर्क कर रहे हैं। और ये है ऐप क्यूआर कोड। दाफिट ऐप को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्यूआर कोड दिया गया है। हम पहले दाफिट ऐप को डाउनलोड कर चुके हैं। होम पेज पर अगर आप स्वाइप लेफ्ट करोगे तो आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट। सबसे पहले है एक्टिविटी, मतलब कि आज का डेटा, तो आज के स्टेप्स, कैलोरी और वर्कआउट टाइम। इसके आगे है आपका स्लीप डेटा, तो आप कितना टाइम सोए और आपके डीप स्लीप, लाइट स्लीप का टाइम आपको यहाँ पे शो किया जाएगा। इसके आगे है हार्ट रेट को मेजर करने का ऑप्शन, तो टैप करके आप अपने हार्ट रेट को कर पाओगे मेजर। इसके आगे है S P two measurement, tap कीजिए एस पी टू मेजर करने के लिए। और इसके आगे है वेदर इन्फो, तो अभी फिलहाल कितना है और आज का सनराइज सनसेट टाइम और आने वाले अगले छह दिन का मैक्सिमम मिनिमम टेम्परेचर आपको यहाँ पे शो किया जाएगा। इसके आगे है फोन कॉल का फीचर, मतलब कि जो भी Contacts आपने ऐड किए आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगे Contacts में, ऐड Contacts. आप चाहो तो इन्हें कॉल कर सकते हो इस तरीके से टैप करके। और आप जो अपने पिछले कॉल से, मतलब कि आपकी कॉल हिस्ट्री, उसे क्लियर कर सकते हो। यहाँ पे है क्लियर ऑल का बटन, और डायल पैड में जाकर आप किसी भी नंबर को डायल करके कॉल कर सकते हो बड़ी आसानी से। इसके आगे है वर्कआउट मोड, तो यहाँ पे आपको मिलेंगे टोटल ट्वेंटी वर्कआउट मोड। अगर आप चाहो तो इन्हें चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। नीचे आपको जाना है, प्लस का साइन मिलेगा आपको, उस पर टैप करना है। कैटेगरी को ओपन कीजिए, जिसे ऐड करना है आपको उसके सामने प्लस का साइन मिलेगा। इस तरीके से आपको उन्हें ऐड करना है। जैसे कि मैंने ऐड किया है यहाँ पे कुछ स्पोर्ट्स मोड को, तो अगर आप जाओगे बैक तो यहाँ पे जो मैंने ऐड किया नए ऊपर में शो करेंगे। मैंने छह नए ऐड किया, मतलब कि छह पुराने नीचे से रिमूव हो जाएंगे। जितने आप नए ऐड करोगे उतने पुराने नीचे से रिमूव हो जाते हैं। तो यहाँ पे शो करेंगे आपको एक साथ ट्वेंटी वर्कआउट मोड। अगर आपको इनमें से किसी को भी स्टार्ट करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है स्टार्ट करने के लिए।
तो यहाँ पे शो करेगा आपका वर्कआउट टाइमर, कैलोरी एनर्जी, आपका रियल टाइम हार्ट रेट। और अगर आपको इसे स्टॉप करना हुआ या पॉज करना हो तो स्वाइप कीजिए, ये हो चुका है पॉज, रिज्यूम। और इसे एंड करने के लिए आपको एंड पे टैप करना है। अगर आप चाहते हो आपका वर्कआउट डेटा सेव हो तो आपको मिनिमम एक मिनट के लिए वर्कआउट करना है। इसके आगे है प्लस का साइन, मतलब कि आप जो शॉर्टकट्स है उन्हें यहाँ पे अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो। आपको उस पर टैप करना है और इन शॉर्टकट को आप ऐड कर पाओगे। तो आपको टैप करना है इस तरीके से ऐड करने के लिए वन बाय वन आप सभी को ऐड कर सकते हो। तो मैंने सभी शॉर्टकट्स को ऐड कर दिया है। अगर आपको इनमें से किसी को भी रिमूव करना हुआ तो आपको उस पर लॉन्ग टैप करना है, माइनस के साइन पे टैप करना है उसे रिमूव करने के लिए, और रखने के लिए बीच पे टैप कीजिए। इसके आगे है शटर बटन, तो इसे यूज करने के लिए सबसे पहले आपको दा फिट ऐप को ओपन करना पड़ेगा, उसके बाद ही ये काम करेगा। फिर आप टैप करोगे तो कैमरा ओपन होगा आपके फोन में। फिर आप टैप करके या शेक करके अपने फोन में फोटो कैप्चर कर सकते हो अपनी वॉच के जरिए। इसके आगे है म्यूजिक प्लेयर, तो आपको प्ले पे टैप करना है। अगर म्यूजिक प्ले नहीं हुआ तो आपको अपने फोन में म्यूजिक ऐप को ओपन करना है, प्ले करना है, प्रीवियस, नेक्स्ट। वॉल्यूम को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। जो म्यूजिक है प्ले हो रहा है आपकी वॉच में, अगर आप चाहते हो म्यूजिक जो मैं प्ले करूँ वो मेरे फोन में प्ले हो तो आप ऐसा भी कर सकते हो। आपको जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा ब्लूटूथ ऑडियो, तो आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर मैं म्यूजिक को प्ले करूंगा तो प्ले होगा मेरे फोन में। हालांकि मैं यहाँ से कंट्रोल कर पाऊंगा, फोन में प्ले हो रहा है। इसके आगे है ब्रीदिंग वर्कआउट, तो आप अगर स्ट्रेस में हो या आप सोना चाहते हो तो आपको उस हिसाब से उसे ओपन करना है, टाइमर को सेट करना है, स्टार्ट कीजिए, फिर आप यहाँ पे कर पाओगे ब्रीदिंग वर्कआउट। इसके आगे है अलार्म को सेट करने का ऑप्शन, तो आपको प्लस के साइन पे टैप करना है, टाइम पे टैप कीजिए, टाइम सेट कीजिए, आवर, मिनट, फिर आपको A M P M set करना है, टिक पे टैप कीजिए। कौन से दिन को आपको अलार्म को प्ले करना है आपको उन दिन को चूज करना है, फिर टिक पे टैप कीजिए। इस तरीके से आप मैक्सिमम आठ अलार्म्स को ऐड कर पाओगे एक साथ। यहाँ पे आप अलार्म को इस तरीके से ऑन ऑफ कर सकते हो, टाइम पे टैप करके आप टाइम को चेंज भी कर सकते हो और इसे यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो। जब भी अलार्म का टाइम आएगा तब आपको मिलेगा अलार्म का रिमाइंडर आपकी वॉच में वाइब्रेशन के साथ। इसके आगे है टाइमर, तो आप यहाँ पे कस्टम पे टैप करके अलग अलग आवर, मिनट, सेकंड के हिसाब से टाइमर को स्टार्ट कर सकते हो। आपको इस तरीके से उसे स्टार्ट करना है। फिर आगे है स्टॉप वॉच, आप इस तरीके से स्टार्ट, स्टॉप या लैब भी दे सकते हो। और आगे है गेम्स, यहाँ पे मिलेंगे आपको चार गेम्स, बैटलशिप 2048, फ्लूपी बर्ड और हैमस्टर। इसके आगे है कैल्सी, तो आप यहाँ पे कैल्सी का यूज कर पाओगे और यहाँ पे परसेंटेज फाइंड करने का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। होम पेज पर अगर आप स्वाइप राइट करोगे तो आपको मिलेगा क्विक मेनू, यहाँ पे शो करेंगे छह अलग अलग ऐप्स। सबसे पहले है वॉइस असिस्टेंट, तो आपके फोन में अगर गूगल असिस्टेंट या सीरी है तो उसका यूज आप कर पाओगे। आपको इस पर टैप करना है। Call railway inquiry,
Calling railway inquiry, mobile.
फिर ये है settings, weather, music player, workout mode और फाइंड माई फोन. तो इस ऑप्शन के जरिए आप अपने फोन को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपने फोन को कहीं पर रख दिया है, आपको मिल नहीं रहा है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपके फोन में रिंग बजेगी। अगर आपका फोन साइलेंट मोड में होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी, तो आपको इस पर टैप करना है। फिर से टैप कीजिए, स्टॉप करने के लिए बैक जाइए। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। सभी मेनू को एक साथ एक्सेस करने के लिए आपको डॉट्स के आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे सभी मेन मेनू। इनमें से हम मोस्ट ऑफ मेनू को देख चुके हैं। जो देखना बाकी है वो है वर्कआउट रिकॉर्ड। तो जो भी आप वर्कआउट करोगे आपको यहाँ पे शो करेंगे। दोस्तों तो ये था fireboltt hunter smartwatch का full setup guide. अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।